दोस्तों, आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं मार्केट की न्यूज से। तो इस समय एक बजकर पैंतालीस मिनट का समय हुआ है और nifty 50 में हमें 130 पॉइंट की बढ़त देखने को मिल रही है। तो आज निफ्टी में हमें एक पॉजिटिव सेंटीमेंट देखने को मिल रहा है। तो इसके पीछे मेन कारण है यूएस का सीपीआई डाटा, जिसका सभी वेट कर रहे थे, जिसको बोलते हैं कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। तो उसमें जो नंबर्स हैं वो यूएस फेड की एक्सपेक्टेशन के हिसाब से आए हैं। तो अभी एक्सपर्ट्स द्वारा ये बात कही जा रही है कि जो पहला रेट कट है वो अभी जून में होने की संभावना काफी ज्यादा बन चुकी है। तो कहने का मतलब है जून में पहला रेट कट हो सकता है, जिसकी वजह से मार्केट्स में हमें एक पॉजिटिव सेंटीमेंट देखने को मिल रहा है, क्योंकि आने वाले टाइम में इससे मार्केट में अच्छी तेजी बनती हुई दिखाई दे सकती है। और इसके अलावा हमारा इंडिया में जो इलेक्शन होने वाला है उसके रिजल्ट भी जून में ही आएंगे। तो अभी आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि मार्केट फिर जून में चलनी स्टार्ट हो जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं है। मार्केट अभी से चलना स्टार्ट हो चुकी है और जून में हो सकता है कि मार्केट ऊपर चलकर खड़ी हो जाए। और मैं तो इस बात को सोचकर काफी हैरान होता हूं कि अभी भी लोग इस बात का वेट कर रहे हैं कि गिरावट आएगी, गिरावट आएगी तब हम निवेश करेंगे, क्योंकि पिछले दो सालों में काफी बड़ी गिरावटें आ चुकी हैं जिनमें खरीदारी के बढ़िया मौके बने हैं। लेकिन ऐसी तेजी के माहौल में इस समय फुली इन्वेस्टेड होना जरूरी है और मंथली एसआईपी द्वारा ऐड भी करते रहना जरूरी है, तभी जाकर आप तेजी का फायदा उठा पाएंगे। तो ये तो होगी मार्केट की बात। अभी हम बढ़ते हैं आज के स्टॉक्स की ओर। तो देखिए, जब हमें लॉन्ग टर्म में निवेश करना होता है तब हमारा दो बातों पे मेन फोकस होना चाहिए। पहला फोकस होना चाहिए ब्रांडेड कंपनीज पर और दूसरा फोकस होना चाहिए ग्रोथ ओरिएंटेड कंपनी पर। अगर हमें एक ही कंपनी में ब्रांड भी मिले और अच्छी ग्रोथ भी मिले तो ऐसे स्टॉक्स लॉन्ग टर्म में multibagger रिटर्न देने की पोटेंशियल बना देते हैं। और आज इस वीडियो में हम पांच Small cap Stocks को एनालाइज करने वाले हैं जो अपने अपने सेक्टर में एक अच्छी पोजीशन को कायम किए हुए हैं और आने वाले टाइम में इनमें एक बढ़िया ग्रोथ पोटेंशियल बन सकती है। लेकिन इन स्टॉक्स में किन लेवल्स पर निवेश करना चाहिए और आगे की ग्रोथ पोटेंशियल क्या हो सकती है, ये सभी बातें जानने के लिए शुरू से लेकर अंत तक आपको बने रहना होगा। तो बिना टाइम को वेस्ट किए शुरू करते हैं पहली कंपनी से, जो कि इंडिया के अपैरल सेक्टर से रिलेट करती है। बेसिकली इस कंपनी के ऑल ओवर इंडिया में रिटेल स्टोर्स भी हैं। इसके अलावा ये बी टू बी सेगमेंट में बड़ी कंपनीज को रेडीमेड गारमेंट्स बना के भी देती है। कंपनी का नाम है cantabil retail India limited और इसके अलावा ये मेंस के लिए एसेसरीज और डिओड्रेंट का भी कारोबार करती है। और इस समय कंपनी के जो मैक्सिमम स्टोर्स हैं वो इंडिया के नॉर्थ साइड में और वेस्ट साइड में हैं। तो इनकी अभी काफी ग्रोथ पोटेंशियल है इंडिया के साउथ और ईस्ट साइड में। तो आने वाले टाइम में ग्रोथ पोटेंशियल काफी बढ़िया बन सकती है। और कंपनी का ग्रोथ प्लान क्या है ये हम आगे डिस्कस करेंगे। पहले हम बात कर लेते हैं कंपनी के फाइनेंशियल्स के बारे में। तो इस समय इस कंपनी का मार्केट कैप है 1800 करोड़ रुपए का। तो साइज में काफी छोटी कंपनी है और ग्रोथ में काफी अच्छी है। और वहीं बुक वैल्यू है इसकी 29 की, डिविडेंड यील्ड है 0.42, फेस वैल्यू है 2, प्लेज परसेंटेज है 0। तो कंपनी के प्रमोटर्स ने कोई भी शेयर प्लेज नहीं किया, इसके अगेंस्ट लोन नहीं लिया।
इसके अलावा डेट टू इक्विटी रेशियो 1.37 की है, तो डेट अगर 1 से ज़्यादा हो इसको हाई मानते हैं। लेकिन कंपनी का एक्सपेंशन प्लान काफ़ी बढ़िया है। ये कंपनी हर साल 80 नए स्टोर ओपन करना चाहती है, तो उसमें पैसा invest किया जा रहा है जिसमें ये लोन का उपयोग कर रहे हैं, तो इससे प्रॉफिट इंक्रीज होगा, हम इसको पॉजिटिव मान के चल सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें प्रमोटर होल्डिंग की, जो है 73.2% की, और दिसंबर 2023 में इस कंपनी में एफ I Is और डी I S ने अपनी होल्डिंग को इंक्रीज करा है। और कंपनी के ग्रोथ नंबर्स देखें तो रेवेन्यू को इन्होंने 23% से इंक्रीज करा है पिछले पांच सालों में और प्रॉफिट को 29% से बढ़ाया है। और स्टॉक की सी ए जी आर रही है पांच सालों की 30% की, और इस समय जे स्टॉक 29 की पी पे ट्रेड कर रहा है, तो पांच सालों की मीडियम पी से नीचे ट्रेड करता हुआ जे स्टॉक दिखाई दे रहा है। और स्टॉक का करंट प्राइस है दो सौ पंद्रह रुपए का। पांच सालों में इसने चार गुना के रिटर्न अपने निवेशकों को बना के दे दिए हैं। और इसने जो ऑल टाइम हाई है वो बनाया था तीन सौ दस रुपए का, ये बात है सितंबर 2022 की, और उसके बाद अभी ये दो सौ पंद्रह पे ट्रेड कर रहा है, तो ऊपरी लेवल से हमें स्टॉक में 30% की गिरावट दिखाई दे रही है। तो खरीदारी करने के लिए अभी एक अच्छा मौका है। और अगर इसमें और ज़्यादा गिरावट आती है तो इसका जो मेन सपोर्ट लेवल है वो है 190 के पास, तो इस समय बाइंग को स्टार्ट करा जा सकता है और 190 के लेवल पे दूसरी बाइंग करी जा सकती है। और अगर हम स्टॉक का लॉन्ग टर्म टारगेट देखें तो ये कॉन्टिन्यूसली ग्रोथ करने वाली कंपनी है जो 30% से अपने प्रॉफिट को बढ़ाती आ रही है। तो आने वाले ढाई सालों में जे स्टॉक हमें डबल होता दिखाई दे सकता है और जे आराम से हमें साढ़े चार सौ के लेवल पे ट्रेड करता नजर आ सकता है। और नंबर दो पे फार्मा सेक्टर की एक स्मॉल कैप कंपनी है जो कि डाइवर्सिफाइड प्रोडक्ट पोर्टफोलियो रखती है, जिसमें कंपनी द्वारा एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स बनाए जाते हैं जिनसे आगे मेडिसिन बनती हैं, और ये as a contract manufacturer global pharma companies को प्रोडक्ट बना के देती है। तो हम जिस कंपनी की बात कर रहे हैं इसका नाम है आरती फार्मा लैब्स लिमिटेड। और इस कंपनी की मुझे मार्केट लीडरशिप काफी बढ़िया लगती है। इनका जो ज़ैंथाइन नाम का प्रोडक्ट है जो टोटल रेवेन्यू में 50% का कंट्रीब्यूशन करता है, ये प्रोडक्ट में कंपनी इंडिया में 80% का मार्केट शेयर रखती है और इसके अलावा ग्लोबल लेवल पे 20% का मार्केट शेयर केवल इसी कंपनी का है, जो यूज करा जाता है कोला ड्रिंक्स बनाने में, एनर्जी ड्रिंक्स, फार्मास्यूटिकल और न्यूट्रास्यूटिकल्स में ये वाइडली यूज किया जाता है। और फाइनेंशियल्स देखें तो इस समय 4000 करोड़ का कंपनी का मार्केट कैप है और बुक वैल्यू है इसकी 183 की, डिविडेंड यील्ड है 0.44, फेस वैल्यू है 5, प्लेज परसेंटेज 0 है और डेट टू इक्विटी रेशियो 0.12 की है। और प्रमोटर्स के पास होल्डिंग है 46.5% की और इस समय जे स्टॉक 20 की पी पे ट्रेड कर रहा है, तो वैल्यूएशन भी इस समय रीजनेबल बने हुए हैं। और स्टॉक का करंट प्राइस है चार सौ रुपए का और फरवरी 2023 में लिस्टिंग से लेकर अब तक इस स्टॉक ने अपने निवेशकों के पैसे को 72 परसेंट तक इंक्रीज कर दिया है। और अगर हम एक साल का चार्ट कंसीडर करें तो स्टॉक ने हाई बनाया था साढ़े पांच सौ रुपए का, तो वहां से हमें ये स्टॉक 20 प्रतिशत की गिरावट पे दिखाई दे रहा है और ये अपने पहले सपोर्ट लेवल साढ़े चार सौ के पास है। अगर इसमें और ज्यादा गिरावट आती है तो 400 तक का लेवल हमें देखने को मिल सकता है। तो बाइंग शुरू करने के लिए अभी एक अच्छा मौका है और अगर इसमें और गिरावट आती है तो दूसरी बाइंग 400 के लेवल पर करी जा सकती है। और अगर हम लॉन्ग टर्म टारगेट की बात करें तो ये कंपनी 22 परसेंट से अपने प्रॉफिट को इंक्रीज करने की कैपेबिलिटी रखती है। तो इस हिसाब से ये स्टॉक हमें साढ़े तीन साल में डबल होने की पोटेंशियल दे सकता है और ये आराम से 900 के लेवल पे ट्रेड करता नजर आ सकता है। और नंबर तीन पे जो कंपनी है वो इंडिया की one of the leading SaaS player है, जिसको बोलते हैं सॉफ्टवेयर एज ए सर्विस। तो ये company travel and tourism verticals में अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करती है। खासकर इनका फोकस है नॉर्थ अमेरिका में, जहां से ये 62 परसेंट का रेवेन्यू जनरेट करते हैं। इसके अलावा एशिया पैसिफिक से 11 परसेंट, यूरोप से 24 परसेंट और रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से ये 3 परसेंट का रेवेन्यू जनरेट करते हैं। इसके अलावा 100 कंट्रीज में इनके 2200 से ज्यादा क्लाइंट्स हैं और ये तेजी से बिजनेस को बढ़ाते जा रहे हैं। तो आने वाले टाइम में एक अच्छी ग्रोथ इस सेगमेंट में देखी जा सकती है। कंपनी का नाम है rategain travel technologies limited. और फाइनेंशियल्स पर नजर दौड़ाएं तो कंपनी का मार्केट कैप है 8,700 करोड़ का, बुक वैल्यू है इसकी 65 की, डिविडेंड यील्ड है जीरो, फेस वैल्यू है वन, प्लेज परसेंटेज जीरो है और डेट टू इक्विटी रेशियो 0.02 की है, तो डेट ना के बराबर है। और प्रमोटर्स के पास 51.3 परसेंट की होल्डिंग है और इस कंपनी में दिसंबर 2023 में एफ I S और डी I S ने अपनी होल्डिंग को इंक्रीज करा है और इस समय जे स्टॉक 67 की पी पे ट्रेड कर रहा है। तो दिसंबर 2021 में लिस्ट होने वाली जे कंपनी की अगर हम हिस्टोरिकल पी देखें तो ये नॉर्मली 65 के पास रही है और अभी जे 67 के पास है, तो वैल्यूएशन इस समय रीजनेबल है। और ग्रोथ नंबर्स की बात करें तो तीन सालों से रेवेन्यू को 12 परसेंट से और प्रॉफिट को 71 परसेंट से कंपनी ने ग्रो करा है। और इस समय जे स्टॉक 742 के प्राइस पे ट्रेड करता दिखाई दे रहा है और इसने दिसंबर 2021 से लेकर अब तक इन्वेस्टर्स के पैसे को ढाई गुना तक इंक्रीज कर दिया है। और अगर हम इसका एक साल का चार्ट कंसीडर करें तो ये स्टॉक तेजी से ग्रो करता हुआ हमें दिखाई दे रहा है और इसने जो ऑल टाइम हाई है वो बनाया था नौ सौ छह रुपए का, वहां से हमें गिरावट दिखाई दे रही है अठारह प्रतिशत की। तो खरीदारी स्टार्ट करने के लिए अभी एक अच्छा मौका है। अगर इसमें और ज्यादा गिरावट आती है तो हमें साढ़े छह सौ रुपए का इसका सपोर्ट लेवल देखने को मिल सकता है, तो वहां पर दूसरी बाइंग को एग्जीक्यूट करा जा सकता है। और अगर हम इस स्टॉक का लॉन्ग टर्म टारगेट देखें तो कंपनी ने अपने प्रॉफिट को 70 परसेंट से इंक्रीज करा है पिछले तीन सालों में। अगर जी आने वाले सालों में 30 परसेंट से भी अपने प्रॉफिट को बढ़ाने में कामयाब रहते हैं तब भी हमें ढाई सालों में ये स्टॉक डबल होता दिखाई दे सकता है और ये आराम से 1500 के लेवल पे ट्रेड करता नजर आ सकता है। और नंबर चार पर जो ब्रांडेड स्मॉल कैप कंपनी है, इनके प्रोडक्ट हम बचपन से सुनते आ रहे हैं और यूज भी करते आ रहे हैं। आपने अपने स्कूल टाइम में अक्सर इनके प्रोडक्ट को यूज करा होगा।
इस कंपनी द्वारा राइटिंग इंस्ट्रूमेंट्स बनाए जाते हैं। इसके अलावा ये मोल्डेड फर्नीचर बनाते हैं और हाउसवेयर प्रोडक्ट की भी एक बड़ी रेंज बनाई जाती है। कंपनी का नाम है सेलो वर्ल्ड लिमिटेड और अभी ये नवंबर 2023 में ही स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्ट हुई है। और कंपनी अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए क्या कदम उठा रही है, इस पर भी हम बात करेंगे। पहले हम फाइनेंशियल्स पर नजर दौड़ा लेते हैं। तो इस समय कंपनी का मार्केट कैप है 16,660 करोड़ का और बुक वैल्यू है 46 की, डिविडेंड यील्ड इसका है 0, फेस वैल्यू है 5, प्लेज परसेंटेज 0 है और डेट टू इक्विटी रेशियो 0.33 का है, तो डेट अंडर कंट्रोल है। और कंपनी के प्रमोटर्स के पास 78.1% की होल्डिंग है और वहीं एफ I and D I S भी इसमें मजबूत होल्डिंग रखते हैं और पब्लिक की जो होल्डिंग है वो सिर्फ 6% की है। और इस समय जे स्टॉक 62 की पी पे ट्रेड कर रहा है। तो ब्रांड वैल्यू के हिसाब से और ग्रोथ के हिसाब से इसके जो वैल्यूएशन है वो रीजनेबल दिखाई दे रहे हैं। और इस समय स्टॉक का करंट प्राइस है सात सौ छियासी रुपए का और इसने रिसेंटली हाई बनाया था नौ सौ रुपए के पास, तो वहां से हमें ये तेरह प्रतिशत की गिरावट पे दिखाई दे रहा है सात सौ छियासी के प्राइस पर। और इसकी जो लिस्टिंग हुई थी तब भी इसका प्राइस सात सौ बानवे के पास था, तो उसी प्राइस रेंज के पास हमें ये स्टॉक ट्रेड करता दिखाई दे रहा है और लॉन्ग टर्म निवेशकों के लिए अभी एक बेहतर मौका है इसमें निवेश करने का। और अगर हम लॉन्ग टर्म टारगेट की बात करें तो ये कंपनी 25% से अपने प्रॉफिट को बढ़ाने की कैपेबिलिटी रखती है, तो इस हिसाब से ये स्टॉक हमें तीन सालों में डबल होता दिखाई दे सकता है और ये आराम से हमें 1600 के लेवल पे ट्रेड करता नजर आ सकता है। और इस कंपनी की मैनेजमेंट द्वारा लगातार पैसा निवेश किया जा रहा है जिससे बिजनेस और ज्यादा इंक्रीज हो पाए। तो 250 करोड़ की इन्वेस्टमेंट से एक ग्लासवेयर का नया प्लांट ये सेटअप कर रहे हैं जो कि कंप्लीट होने वाला है, तो जिससे रेवेन्यू प्रॉफिट और ज्यादा इंक्रीज होगा और शेयर प्राइस भी आने वाले टाइम में बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है। और अब हम चलते हैं स्टॉक नंबर पांच की ओर। एक ऐसी कंपनी जिसने इंडिया के एडहेसिव और रेसिन सेक्टर में एक लीडिंग पोजीशन को कायम कर लिया है और इस कंपनी का जो यूरो 7000 ब्रांड है वो इंडिया का सेकंड लार्जेस्ट एडहेसिव ब्रांड बन चुका है और कंपनी के पास एक डाइवर्सिफाइड एडहेसिव एंड रेसिन्स का पोर्टफोलियो है। हम जिस कंपनी की बात कर रहे हैं इसका नाम है Jyoti resins and adhesives limited. और अगर आप इस कंपनी की मार्केट लीडरशिप देखेंगे तो गुजरात में 35%, राजस्थान में 30%, महाराष्ट्र में 20% का मार्केट शेयर ये कैप्चर कर चुकी है और आने वाले टाइम में और ज्यादा बिजनेस एक्सपेंड किया जा सकता है। और इस समय कंपनी के फाइनेंशियल्स देखें तो 1750 करोड़ का है इसका मार्केट कैप, तो साइज के हिसाब से काफी छोटी कंपनी है ये। अगर हम पिडिलाइट इंडस्ट्री की बात करें तो उसके मुकाबले ये बहुत ही छोटी कंपनी है और जो सेक्टर में ग्रोथ पोटेंशियल है वो आने वाले टाइम में काफी ज्यादा देखी जा सकती है। इस समय बुक वैल्यू है 109 की, डिविडेंड यील्ड है 0.41, फेस वैल्यू है 10, प्लेज परसेंटेज है 0 और डेट टू इक्विटी रेशियो 0 है। तो कंपनी ने कोई भी कर्ज नहीं लिया, जो एक पॉजिटिव पॉइंट होता है कंसिस्टेंट ग्रोथ करने के लिए। इसके अलावा प्रमोटर के पास 50.8% की होल्डिंग है और पांच सालों की अगर हम प्रॉफिट की ग्रोथ देखें ये है 113% की और सेल्स की ग्रोथ है 37% की और पांच सालों से इस कंपनी ने 110% की सीएजीआर से रिटर्न बना के दिए हैं। और इस समय जे स्टॉक 27।
की पी पे ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ एक ध्यान देने वाली बात है कि इसकी जो प्राइस टू अर्निंग रेशो है वो काफी रीजनेबल है। पांच सालों की मीडियम पी से भी ये नीचे ट्रेड कर रहा है और स्टॉक का करंट प्राइस है चौदह सौ अट्ठावन रुपए का और पांच सालों में इस स्टॉक ने मैसिव रिटर्न बना के दिए हैं 40 गुना के। एक लाख के इन्वेस्टमेंट को 40 लाख तक इसने पहुंचा दिया है पांच सालों में। तो इसका मतलब ये नहीं कि आने वाले सालों में भी सेम ग्रोथ हमें एक्सपेक्ट करनी चाहिए, हमें लॉजिकल होकर चलना जरूरी होता है। वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे कि इस कंपनी से हमें क्या ग्रोथ मिल सकती है। तो इस स्टॉक ने सितंबर 2022 में 1740 का हाई बनाया था और अभी ये ट्रेड कर रहा है 1455 पर। तो ऊपरी लेवल से अभी भी हमें 17% की गिरावट बनी हुई दिखाई दे रही है। तो खरीदारी स्टार्ट करने के लिए अभी एक अच्छा मौका है, क्योंकि इस स्टॉक ने 15 मार्च को लो बनाने के बाद ऊपर को चलना स्टार्ट कर दिया है। तो 1224 का लो बनाने के बाद ये 18% की अपसाइड दिखा चुका है। तो इस समय लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए खरीदारी करने का एक अच्छा मौका है, जहां बाइंग को शुरू करा जा सकता है। और अगर इसमें दोबारा गिरावट का मौका बनता है, ये 1230-35 के पास जाता है, तो दूसरी बाइंग वहां करी जा सकती है। लेकिन वहां आने के चांसेस सभी काफी कम हैं, क्योंकि ये कंपनी प्रॉफिट मेकिंग है और लगातार अपने रिजल्ट को बढ़िया प्रोड्यूस कर रही है। तो नीचे जाने के चांसेस काफी कम हैं और ऊपर जाने के चांसेस काफी ज्यादा दिखाई दे रहे हैं। और कंपनी की मैनेजमेंट का कहना है कि आने वाले 3 से 4 सालों में हम 25% से प्रॉफिट को ग्रो कर सकते हैं। तो आने वाले 3 सालों में ये स्टॉक हमें डबल होता दिखाई दे सकता है और ये आराम से 3000 के लेवल पे ट्रेड करता नजर आ सकता है। और बहुत सारे इन्वेस्टर्स का ये सवाल जरूर होता है कि आपने जब ये स्टॉक निचले लेवल पे था, जब इसने कोई रिटर्न बना के नहीं दिए थे, तब आपने क्यों नहीं बताया। तो देखिए, जब कोई कंपनी बहुत ही छोटी होती है तब हम उसका अंदाजा नहीं लगा सकते हैं कि आगे ये कैसा ब्रांड बनेगा और अपनी ग्रोथ को सस्टेन कर पाएगा। और जब ब्रांड अपनी ग्रोथ को सस्टेन कर लेता है और एक अच्छा मार्केट शेयर भी कैप्चर कर लेता है, फिर उसमें निवेश करना सेफ इन्वेस्टमेंट मानी जाती है और उसी इन्वेस्टमेंट पर हमारा फोकस है। तो दोस्तों, हमने जिन पांचों स्मॉल कैप कंपनीज को एनालाइज किया है, इनको लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो के लिए कंसीडर करा जा सकता है और हर एक स्टॉक में 3 से 4% की मैक्सिमम एलोकेशन रख के चला जा सकता है। लेकिन कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपनी खुद की रिसर्च करें, उसके बाद ही निवेश करें, क्योंकि हमने जो वीडियो बनाया है एजुकेशन पर्पस के लिए। और अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए एक सॉलिड पोर्टफोलियो बनवाना चाहते हैं, उसके लिए हमारी पेड सर्विस है और Whatsapp नंबर का लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और अगर ये वीडियो जानकारी से भरपूर लगा हो, उसको लाइक जरूर करें, दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। वीडियो पूरा देखने के लिए मैं rajwant singh आपका धन्यवाद करता हूं।